Hello everyone, this is Dheeraj Suri and I welcome you all in Dheeraj Suri classes. So from today I am starting the discussion of a new subject and it is econometrics. तो एक नई जर्नी है, एक नई यात्रा की शुरुआत है Econometrics, यहां से हम शुरू करने वाले हैं। सिलेबस क्या है Econometrics का, एक अलग वीडियो में डिस्कस किया है। आज से हम Econometrics सब्जेक्ट को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके मन में आएगा, सर नया सब्जेक्ट है, ये क्या होता है Econometrics, क्या होता है econometrics, what is econometrics? Interesting question. देखिए ये जो Econometrics है ये दो वर्ड्स को मिला के बना है। एक है हमारे पास Economics और दूसरा है मैट्रिक्स। Economics तो Economics है, मैट्रिक्स होता है सिस्टम ऑफ मेजरमेंट। तो इकोनॉमिक वेरिएबल्स के मेजरमेंट को हम कहते हैं Econometrics. ये बड़ी एक आप कह सकते हैं लेमन टाइप लैंग्वेज में अगर मैं कहूं तो आम बोलचाल की भाषा में कि जो इकोनॉमिक वेरिएबल्स हैं, इकोनॉमिक टर्म्स हैं, उसके सिस्टम ऑफ मेजरमेंट को हम कह सकते हैं Econometrics. मगर हमको थोड़ा सा और सोफिस्टिकेटेड होना होगा, थोड़ा सा और आगे जाना होगा। चलते देखिए, आप अब तक बहुत सारे इकोनॉमिक मॉडल्स को पढ़ चुके हैं। Econometrics पढ़ना शुरू कर रहे हैं मतलब आप माइक्रो इकोनॉमिक्स, Macro Economics में एक लेवल तक पढ़ चुके हैं। तो अब हम कुछ मॉडल्स को जानते हैं। Economics में, Econometrics में हमको मैथ्स भी चाहिए, स्टैट्स भी चाहिए और Economics भी चाहिए। पर्टिकुलरली ज्यादा यूज Macro Economics का होगा, उनके मॉडल्स की ज्यादा चर्चा चलेगी यहाँ पे। एक सिंपल मॉडल से अपनी बात शुरू करता हूँ। जैसे आप पढ़कर आते हैं, जो कंजम्पशन है C is equal to C bar plus C one Y. कोई बोलेगा सर वाई नहीं वाई डी, ठीक है, disposable income, Y disposable income मान लीजिए। तो अब ये एक मॉडल आपने पढ़ा, सब बच्चों ने पढ़ा, किसी कोई दिक्कत नहीं इसमें? हाँ जी पढ़ा हुआ, ठीक है। ये जो मॉडल है किसी ने तो बनाया होगा, ऐसा तो नहीं है कि रात को भोलेनाथ स्वप्न में आए और बता के चले गए जा बेटा सुबह मॉडल लिख दे, उसने लिख दिया, ऐसा तो नहीं हुआ होगा। तो हमको पता कैसे चला कि कंजम्पशन का सी कंजम्पशन है, वाई इनकम है, ये दो कांस्टेंट्स हैं। सी बार भी कांस्टेंट, इसको ऑटोनॉमस कंजम्पशन बोलते हैं, सी वन को बोलते हैं MPC, marginal propensity to consume. अभी डेफिनेशन पे आऊंगा वापस Econometrics की, एग्जांपल से बात समझाना चाहता हूं सिर्फ। तो सी मेरा यहाँ पे कंजम्पशन है और वाई इनकम है, ये कंजम्पशन इनकम का रिलेशनशिप है इस मॉडल में। आया कहां से मॉडल? देखिए हमने डेटा लिया, उस डेटा के बेसिस पे हमने, तो जिसने भी मॉडल बनाया उसने डेटा लिया, उस डेटा के बेसिस पे उसने बिहेवियर को स्टडी किया, कंजम्पशन और इनकम का बिहेवियर क्या है, और उसने पाया कंजम्पशन का एक पार्ट ऐसा है जो इनकम से इंडिपेंडेंट है, इनकम के बदलने से वो नहीं बदलता, वो ऑटोनॉमस कंजम्पशन है। और एक पार्ट ऐसा है जो इनकम के साथ डायरेक्ट रिलेशन रखता है, वो है मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, और उस बेसिस पे उसने मॉडल डिफाइन किया। यही काम हम Econometrics में करते हैं, डेटा लेते हैं, डेटा के बेसिस पे हम मैथमेटिकल मॉडल सेट करते हैं।
देखिए इकोनॉमिक नोशन तो यही है ना कि अगर इनकम होगी तो कंजम्पशन होगा, पैसा कमाओगे तभी तो खर्च करोगे, ठीक है, और इनकम बढ़ने पे कंजम्पशन बढ़ना चाहिए, तो हमने पहले मॉडल सेट करना है डेटा लेकर। उसके बाद जो इकोनॉमिक नोशन है कंजम्पशन का इनकम के साथ डायरेक्ट रिलेशनशिप, इस नोशन को हम फिर क्या करते हैं, टेस्ट करते हैं, इसको बोलते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग। और उसके बाद हम करते हैं फोरकास्टिंग। फोरकास्टिंग मतलब भविष्य की अगर मुझे इनकम पता हो, अगर मुझे फ्यूचर की इनकम पता हो तो फ्यूचर में कंजम्पशन क्या होगा, इस मॉडल से मैं डिटरमाइन कर सकता हूं। ऑब्वियसली चीजें इतनी सिंपल नहीं रहेंगी गोइंग फॉरवर्ड, बस जस्ट टू बिगिन विद एक एग्जांपल के तौर पे स्टार्ट करने के लिए हमने बात समझी। यानी क्या है, लिखिए, लिखना चाहे तो Econometrics इज कंसर्न्ड विद, ये वैसे सब चीजें मैंने आपको नोट्स में लिख के दी हुई हैं, पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे, सब लिखा हुआ है, लेकिन फिर भी जो बात साथ लिख लें तो जरा बढ़िया रहेगा। Econometrics is concerned with the empirical determination, the empirical determination of economic laws. ये एक छोटी सी लाइन है। Econometrics is concerned with the empirical determination of economic laws. Empirical मतलब which is based on experiments, जो सैंपल लेके उसके ऊपर बेस्ड है वो एम्पेरिकल है। और उस पर हम क्या करते हैं, इकोनॉमिक लॉज को डिटरमाइन करते हैं। कैसे करते हैं, देखिए, it is a branch, it is a branch of economics that combines, that combines economic theory, mathematics and statistical methods, and statistical methods to provide, to provide empirical content, to provide empirical content to economic relationships. भाई मैक्रो की बुक्स में आपको अक्सर लिखा मिलता है C is a function of income, ठीक है, मगर ये रिलेशनशिप कैसे आएगा? इकोनॉमिक थ्योरी है हमारे पास, क्या कंजम्पशन इनकम का रिलेशनशिप है, मैथमेटिक्स हम यूज करते हैं ये मॉडल सेट करने के लिए, और फिर हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं ये बात वैलिडेट करने के लिए कि जो हमने मॉडल सेट किया वो हमारे को एक्यूरेट रिजल्ट दे रहा है, जो हमें चाहिए वो रिजल्ट दे रहा है, जो होना चाहिए। तो यानी ये संगम है, कॉम्बिनेशन है किसका, इकोनॉमिक थ्योरी का, मैथ्स का, स्टैट्स का। अब इसमें करते कैसे, इकोनोमेट नेक्स्ट लाइन लिखिए, econometrics, econometrics is a process, econometrics is a process of fitting, ये पूरी प्रोसेस समझेंगे आप आगे जाके, fitting of fitting mathematical economic models, mathematical economic models to real world data. आपके पास डेटा होगा, जैसे एक एग्जांपल के तौर पे आपके पास कंजम्पशन गिवन होगा, आपके पास इनकम गिवन होगा, उस डेटा से आप ये मॉडल सेट करेंगे। इसके लिए हम मैथ्स के कंसेप्ट्स जैसे कैलकुलस वगैरह हम यूज करते हैं, वो सब आगे आप सीखने वाले हैं, अभी तो एकदम हम स्टार्टिंग स्टेज पे खड़े हैं, वो सब आगे सीखने वाले हैं। सेटिंग फिटिंग ऑफ मॉडल कैसे करते हैं।
डेटा पे मॉडल कैसे सेट करना है, फिटिंग ऑफ मॉडल, ठीक है, ओएलएस पढ़ेंगे उसके लिए आगे। जैसे for example, for example finding the consumption function which shows consumption depends upon disposable income of consumer. तो जैसे एग्जांपल में दिया, ये मॉडल सेट करना पहला काम है। सबसे पहला काम क्या है Econometrics में? मॉडल सेट करना। दूसरा काम क्या है? दूसरा काम यह है कि इकोनॉमिक थ्योरी जो है उसको टेस्ट करना, क्या ये इकोनॉमिक थ्योरी के अकॉर्डिंग रिजल्ट दे रहा है या नहीं दे रहा है। ठीक है, आगे next, we test, we test the economic model, we test the economic model that whether it satisfies, we test the economic model that whether it satisfies the economic theory. जो हमने मॉडल सेट किया है क्या वो इकोनॉमिक थ्योरी को सेटिस्फाई करता है। For this we use hypothesis testing. इसके लिए हम क्या यूज करते हैं? मेनली हाइपोथेसिस टेस्टिंग यूज करते हैं। ठीक है, ये सब कैसे करना है आगे सीखने वाले। अभी तो यात्रा की जर्नी की शुरुआत हुई है, it's just the beginning of the journey, a long journey है और बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत स्कोरिंग पेपर है। ठीक है, तो हमने जो मॉडल सेट किया मैथमेटिकली, अब उसके ऊपर हम स्टैट्स के कंसेप्ट यूज करके हाइपोथेसिस टेस्टिंग करेंगे, और अगर ये हाइपोथेसिस टेस्टिंग रिजल्ट्स को वैलिडेट कर देता है तो फिर हम करते हैं forecasting. If model, if model accurately reflects the economic notion, if model accurately reflects the economic notion as verified by hypothesis testing, then it can be used for, it can be used for forecasting. It can be used for forecasting. Where in this example, where in this example, future consumption can be predicted based upon future income. तो जो future income हमारे पास है उसके बेसिस पे future consumption को हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, बता सकते हैं भविष्य में कंजम्पशन क्या होगा। ऐसे अनेकों अनेक मॉडल आपके सामने आएंगे, अनेक मॉडल आएंगे। आप जानते हैं आपका जो, अ, एक, एक जीडीपी है या इनकम है वो कंजम्पशन और इन्वेस्टमेंट पे बेस करता है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर पे बेस करता है। आप जानते हैं माइक्रो में आ जाऊं तो डिमांड का, क्वांटिटी डिमांडेड का प्राइस रिलेशन होता है। तो सब जो मॉडल्स आप पढ़कर आते हैं, अब तक जो आप पढ़कर आए हैं, उन सब की फॉर्मेशन वन बाय वन यहाँ पे आएगी आपके सामने, ठीक है, सारे मॉडल्स की फॉर्मेशन आपके सामने आएगी, ठीक है। तो एक, एक बात आप समझते हैं कि भाई जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है, छोटे बच्चों की जो मृत्यु दर है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, उसके ऊपर डिपेंड करता है फैमिली इनकम, क्योंकि इनकम अगर नहीं होती है तो लोग मेडिकल फैसिलिटीज अवेल नहीं कर पाते हैं, इनकम होने से मेडिकल फैसिलिटी अवेल कर पाते हैं। वो डिपेंड करती है किसके ऊपर? वो डिपेंड करती है मदर एजुकेशन के ऊपर, कि अगर मदर है पढ़ी लिखी होगी तो बच्चे को बीमार होने पर डॉक्टर के पास लेके जाएगी, और अगर नहीं पढ़ी लिखी होगी तो तांत्रिक झाड़ फूक बाबा के पास लेके जाएगी। तो इस बात पे फर्क पड़ता है इस बात का इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट के ऊपर कि मदर एजुकेशन क्या है, फैमिली इनकम क्या है, नंबर ऑफ सिबलिंग्स कितने हैं उस फैमिली में, उस बच्चे के कितने सिबलिंग्स हैं, ज्यादा सिबलिंग्स होने पर फैमिली में प्रेशर ज्यादा होता है, ठीक है। तो ये सब जैसे हमने एक एग्जांपल दिया, ऐसे बहुत सारे मॉडल हम सेट करेंगे और उसके बाद उसके बेसिस पे प्रिडिक्शंस भी करेंगे, फ्यूचर में क्या होगा प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं। एक कंपनी का स्टॉक प्राइस लीजिए, कंपनी का स्टॉक प्राइस उस कंपनी की सेल्स पे डिपेंड करता है, उस कंपनी की प्रॉफिट पे डिपेंड करता है, ठीक है, और बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड कर सकता है। तो हम अगर हमारे पास पास डेटा है तो उस पास डेटा पे स्टॉक प्राइस को सेल्स और प्रॉफिट पे मॉडल सेट कर सकते हैं। उस मॉडल पे अगर आपको पता भविष्य में क्या सेल्स होगी, क्या प्रॉफिट होगा, तो भविष्य का स्टॉक प्राइस आप प्रेडिक्ट कर सकते हैं। तो बच्चे कहेंगे सर सबसे आसान तो यही बात होगी, फिर सबसे इंटरेस्टिंग तो यही है, मैंने तो सुना है स्टॉक मार्केट में तो लोग करोड़ों रुपए कमाते हैं, तो मैं फटाफट से Econometrics सीखता हूं और फटाफट से मैं कंपनीज का स्टॉक प्राइस प्रेडिक्ट करना स्टार्ट करता हूं और कल ही मैं करोड़पति बन जाऊंगा। मगर एक समस्या है, समस्या यह है कि जो हम वैल्यू प्रेडिक्ट करते हैं एक्चुअल रिजल्ट वही होगा इसकी गारंटी नहीं। होता क्या है कि हम जब प्रेडिक्शंस करेंगे तो कभी-कभी ऐसा होगा कि एक्चुअल वैल्यू हमारी प्रेडिक्शन से ज्यादा आएगी, कभी-कभी ऐसा होगा कि एक्चुअल वैल्यू हमारी प्रेडिक्शन से कम आएगी। तो अगर मैं 10 साल तक लगातार प्रेडिक्शंस करता हूं तो उन 10 साल में मेरी प्रेडिक्शंस की एवरेज और एक्चुअल डेटा की एवरेज वो बराबर होगी, ऑन एन एवरेज टर्म्स बराबर होंगी, लेकिन किसी इंस्टेंस पे डिफरेंसेस हो सकते हैं, उसको बोलते हैं हम एरर। क्या बोलते हैं उसको? एरर। यानी ये जो मैंने लिखा C is equal to C bar plus C one Y, इसमें एक टर्म और ऐड कर लीजिए और ये है एरर। या मैं आई लगा देता हूं, इसके बारे में चर्चा भी करूंगा आई का क्या मतलब है। तो ये जो मेरी प्रेडिक्टेड वैल्यू है, ये जो मेरी प्रेडिक्टेड वैल्यू है यहां पर, ये एक्चुअल वैल्यू सॉरी, और ये मेरी प्रेडिक्टेड वैल्यू है। तो प्रेडिक्शन और एक्चुअल, ये ये क्या है? ये है प्रेडिक्शन, ये प्रेडिक्शन देगा और ये एक्चुअल वैल्यू है, और इनमें डिफरेंस को क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं हम एरर।
एरर क्या होगा हमको पहले नहीं पता होता, पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव होगा, बहुत कम होगा, बहुत ज्यादा होगा, हमको नहीं पता होता। तो इसलिए आप अगर ये सोचें कि आज मैं Econometrics सीखता हूँ, सर ने एग्जाम्पल दिया स्टॉक प्राइसेस का, और कल से मैं बन जाता हूँ स्टॉक पंडित और मैं फटाफट से स्टॉक की भविष्यवाणी करना स्टार्ट करूंगा और अमीर बन जाऊंगा, तो हमसे बहुत पहले बहुत सारे लोग Econometrics पढ़ चुके हैं। हाँ, लेकिन इसका यूज है, यूज ये है कि आप इसके बेसिस पे जो प्रेडिक्शन करेंगे उस प्रेडिक्शन के बेसिस पे आप ऑन एन एवरेज अपनी प्रॉफिटेबिलिटी मेंटेन कर सकते हैं, इंस्टेंस पे नहीं। ठीक है, तो यानी Econometrics अब नटशेल में अगर बात करें तो क्या है, Econometrics में हम पहले डेटा कलेक्ट करते हैं, डेटा के बेसिस पे मैथमेटिकली मॉडल सेट करते हैं, उस मॉडल को फिर हम स्टैट्स के टूल्स जो हाइपोथेसिस टेस्टिंग के हैं उससे टेस्ट करते हैं, और उसके बाद अगर वो सेटिस्फाई हो जाते हैं, हाइपोथेटिकली हाइपोथेसिस जो है अगर सेटिस्फाई हो जाते हैं तो हम उसके बेसिस पे प्रिडिक्शन कर सकते हैं। ठीक है, ये बस एक बहुत ही प्राइमरी सी डेफिनेशन है। गोइंग फॉरवर्ड इसमें बहुत सारी टर्म्स ऐड होंगी, बहुत सारी चीजें ऐड होंगी, बहुत सारे इफ और बट हैं जो हमारा इंतजार कर रहे हैं, ठीक है, जो अभी नजर नहीं आ रहे हैं, धीरे धीरे वो सब परतें खुलेंगी। बहुत सारे इफ और बट हैं जो हमारे सामने आते रहेंगे टाइम के साथ साथ। ठीक है, बहुत बड़ा सब्जेक्ट है। दो पार्ट्स में सब्जेक्ट यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया जाता है, एक होता है Introductory Econometrics और दूसरा होता है अप्लाइड Econometrics. डीयू में भी ऐसे ही पढ़ाया जाता है, पहले Introductory Econometrics पढ़ रहे हैं आप, इसको खत्म करने के बाद आगे आने वाले सेमेस्टर्स में आप पढ़ेंगे अप्लाइड Econometrics. ठीक है, तो अब बात शुरू हुई थी डेटा से, तो डेटा कहां से आएगा, डेटा के सोर्सेज क्या हो सकते हैं, डेटा कितनी तरह का हो सकता है, तो उसको लिखिए जरा, नेक्स्ट टॉपिक डाल लीजिए, स्ट्रक्चर ऑफ इकोनॉमिक डेटा। मैं अभी आपको इसको रिग्रेशन बोलते हैं बेसिकली, इस पे लेके नहीं जा रहा हूं, ये आज की क्लास का एजेंडा नहीं है। हम ये मॉडल क्या है, कैसे है, इस सी बार का क्या मतलब है, सी वन का क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, ये सब आगे वाली वाली क्लासेस में होगा। आगे वाली क्लासेस में इसका डिस्कशन, डिटेल डिस्कशन इसके ऊपर चलेगा। आज की क्लास का एजेंडा ये नहीं, ठीक है। आज आपको बस बताना था Econometrics और डेटा किस तरह सा किस तरह का होता है और कैसे हम उसको कलेक्ट करते हैं। तो लिखिए structure of economic data, structure of economic data क्या होता है जी इकोनॉमिक डेटा का स्ट्रक्चर? देखो इकोनॉमिक डेटा जो है वो तीन तरह का हो सकता है। There can be three types of economic data, और बहुत और भी टाइप्स में जाएंगे तो और इसको फर्दर क्लासीफाई कर सकते हैं। मैं तीन टाइप्स की डिस्कशन यहाँ पे आपके साथ कर रहा हूँ प्राइमरीली अभी। पहला उसमें से है क्रॉस Sectional data, cross sectional data. देखिए, आप देखते हैं किसी भी बड़े शहर में जब आप जाते हैं, दिल्ली, मुंबई या किसी और बड़े शहर में जब आप जाते हैं, तो आप पाते क्या हैं, एक किसी पॉश कॉलोनी के इर्द गिर्द चारों तरफ, तीन तरफ, दो तरफ, आसपास, कैसे भी आपको एक स्लम क्लस्टर नजर आता है। एक पॉश कॉलोनी है और उसके सराउंडिंग्स में कहीं पे आसपास में एक स्लम क्लस्टर है। तो वो जो पॉश कॉलोनी के लोग हैं, अगर आप उनको देखेंगे तो आप पाएंगे इंडिया तो भाई रिच कंट्री, यहाँ लोगों के पास तो क्या महंगे महंगे गैजेट्स हैं, महंगी महंगी कार्स हैं, उनका रहन सहन लाइफस्टाइल देख के आप लगेगा अरे इंडिया रिच कंट्री। थोड़ा सा आगे चलेंगे आप स्लम में पहुंच जाएंगे और वहां जाके देखेंगे कि लोग पानी के लिए लाइन लगा के खड़े हुए हैं, नल नहीं है उनके घर में, वो कतार लगा खड़े हैं, डब्बे पे पीछे डब्बा, पानी के डब्बे के पीछे डब्बा के पीछे डब्बा के पीछे डब्बा लगा खड़े हुए कतार में, एक बेसिक नेसेसिटी पानी के लिए। फिर आपको लगेगा कि इंडिया तो एक बहुत ही पुअर कंट्री है, वो तो अपने सिटीजन्स को आज तक पानी भी अवेलेबल नहीं करा पाई। देखिए, कुछ ही मीटर्स के डिस्टेंस पे आपको दो चीजें नजर आ जाती हैं। ये क्रॉस सेक्शनल डेटा है जहां पे हमको डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज का डेटा नजर आता है। आप देखिए, जो बच्चा Economics ऑनर्स करने Delhi University में आता है ना, तो लगभग हर बच्चे की चाहत होती है, या बीकॉम ऑनर्स करने आता है फॉर that matter, तो उनमें से सब बच्चों की ज्यादातर की कह सकता हूं चाहत ये होती है कि हमको Shri Ram college of commerce SRCC में एडमिशन मिल जाए। ठीक है, सबको तो मिलता नहीं। क्यों नहीं मिलता? उसकी वजह मेनली ये है कि जो हमारा स्कोर है, जो हम जो क्राइटेरिया जिस बेसिस पे एडमिशन होता है, वो स्कोर का डिफरेंस। तो आपको एक ही स्कूल में ऐसे बच्चे मिलेंगे जिसका 99 परसेंटाइल है, 90 परसेंटाइल है, या 80 परसेंटाइल है, या 70 परसेंटाइल है, या 60 परसेंटाइल है। तो अलग-अलग वैरायटी का जो स्टूडेंट है, किसी का कैलिबर ज्यादा है, कोई मेहनती ज्यादा है, ठीक है। तो अगर हम एक पॉइंट ऑफ टाइम पे अलग टाइप का डेटा इकट्ठा करें, उसको बोलते हैं क्रॉस सेक्शनल डेटा। आप ऐसा कह सकते हैं कि अगर आप कैंपस के स्टूडेंट्स की मार्क्स को कलेक्ट करते हैं या आउट ऑफ कैंपस मार्क्स को कलेक्ट करते हैं, तो जनरली एक डिफरेंस नजर आता है, जो मैंने देखा डिफरेंस नजर आता है। कैंपस में जो बच्चा पढ़ रहा है, जैसे श्रीराम कॉलेज में पढ़ रहा है, मैं डीयू की बात करता हूं अगर तो, और या फिर जो हिंदू कॉलेज में पढ़ता है या स्टीफेंस में पढ़ता है, और हम Econometrics में जब भी बात करते हैं तो एवरेज टर्म्स में बात करते हैं। आप ये ना कहिएगा सर कि मेरे मार्क्स तो सेकेंड ईयर में या फर्स्ट ईयर में एसआरसीसी के उस बच्चे से ज़्यादा आए थे। हम एवरेज टर्म से बात करते हैं कि अगर ऑन एन एवरेज आप देखें तो एसआरसीसी में पढ़ने वाले बच्चों के जो मार्क्स हैं ऑन एन एवरेज, किसी अगर ऑफ कैंपस कोई एक कॉलेज ऐसा है जो बहुत दूर है, किसी कॉलेज का नाम इसलिए नहीं लूंगा कि बच्चा नाराज होगा सर मेरे कॉलेज को आपने ऐसे बोला, लेकिन जनरली हम ऐसा देखते हैं कि जो कॉलेज ऑफ कैंपस है, कैंपस से दूर है, अकेला एक जगह पे कॉलेज है, तो वहां पे बच्चों के जो मार्क्स हैं वो कम रह जाते हैं थोड़े से। उसकी वजह बहुत सारी है, उसको स्टडी करना ही आपका काम है Econometrics में, यही आपका काम है कि ऐसा क्यों है। लेकिन अगर आप डेटा को देखते हैं तो आपको नजर आता है ऐसा। तो अब ये क्या हो गया, आप देख रहे हैं कि अलग अलग सेक्शंस हैं यहाँ पे डेटा के। एक जगह ऐसा है जहां पे जहां पे स्टूडेंट्स के एवरेज मार्क्स ज्यादा हैं, एक जगह ऐसी जहां पे स्टूडेंट्स के एवरेज मार्क्स कम हैं। एग्जाम्पल चेंज कर दो अगर, तो अगर हम देखें प्राइवेट स्कूल्स हैं दिल्ली में और पब्लिक स्कूल्स हैं, सॉरी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, तो जो प्राइवेट स्कूल्स हैं उसमें जो बच्चे पढ़ते हैं उनकी फैमिली इनकम और जो गवर्नमेंट स्कूल से बच्चे पढ़ते हैं उनकी फैमिली इनकम, उसमें डिफरेंस है, आपको क्लियर नजर आएगा। तो ये अगर आप डेटा कलेक्ट करते हैं तो क्या है, ये क्रॉस सेक्शनल डेटा है, जहां पे आप एक पॉइंट इन टाइम पे अलग अलग तरह का डेटा कलेक्ट कर रहे हैं। इसको बोलते हैं क्या हम, क्रॉस सेक्शनल डेटा। लिखिए, cross sectional data refers to, cross sectional data refers to a type of data, type of data collected by observing, collected by observing many subjects, units or phenomena, many subjects, units or phenomena at a single point in time, at a single point in time. For example, for example, collecting the family income, collecting the family income of students studying in schools of a metro city, comma tier 1 city, comma tier 2 city, comma village. तो आप एक मेट्रो सिटी में जो बच्चा पढ़ रहा है उसके स्कूल, जो मेट्रो सिटी के स्कूल से पढ़ रहा है उसकी फैमिली इनकम, टीयर 1 में पढ़ रहा है उसकी फैमिली इनकम, टीयर 2 सिटीज में पढ़ रहा है उसकी फैमिली इनकम, या गांव में पढ़ रहा है उसकी फैमिली इनकम, उसको कलेक्ट करते हैं एक पॉइंट पर। मान लीजिए 2024 में कलेक्ट करते हैं, अभी 2024 स्टार्ट हो गया तो 2024 की बात करता हूं, तो 2024 में आप कलेक्ट करते हैं तो ये क्या है, आपका क्रॉस सेक्शनल डेटा हो गया, ठीक है, राइट। लिख सकते हैं it consist of it consist of a sample of sample of individuals, households, firms, individuals, households, firms, students, या marks of students across cities or states, across cities or states, ठीक है। दूसरा हमारे पास है, उसको बोलते हैं हम लोग टाइम सीरीज डेटा।
टाइम सीरीज डेटा, यहाँ पे किसी एक डेटा सेट की over a period of time आप कलेक्शन करते हैं। मतलब मान लीजिए एसआरसीसी कॉलेज की बात कर लेते हैं अगर, तो एसआरसीसी में जो बच्चे पढ़ते हैं उनके ट्वेल्थ में कितने मार्क्स आए थे, 2023 में कितने आए थे, 22 में कितने आए थे, 21 में कितने आए थे, 2020, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, ऐसे करते जाओ 15-20 साल का। तो आप जो over the period of time एक फैमिली का या एक डेटा टाइप का कलेक्शन कर रहे हैं तो ये टाइम सीरीज डेटा है। तो इस बात को लिखना चाहें लिख लीजिए, time series data is a type of data, time series data is a type of data where observations or measurements are collected, observations or measurements are collected over a sequence of time, over a sequence of time interval. So we can say time series data is, uh, yeah, time series data involves data points. Time series data involves data points uh, that are that are uh, ordered chronologically. Chronological order होता है, chronologically, ठीक है। And it is used to measure the patterns, trends और behavior. आप देखिए, आप ना आ, किसी अगर स्टॉक स्टॉक ब्रोकर के पास जाएंगे या ऐसे स्टॉक ट्रेडर के पास जाएंगे, जो स्टॉक ट्रेडर है वो क्या कर रहा होगा, जनरली वो चार्ट्स खोल के बैठे होते हैं। वो यहाँ पे इनके पास जो है वो टाइम चल रहा है और यहाँ पे स्टॉक का प्राइस चल रहा है। इस डेट पे ये प्राइस था, फिर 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 ये अलग डेट्स के प्राइसेस को खोल के वो बैठे होते हैं। तो ये जो डेटा उनके पास है ये टाइम सीरीज डेटा है, ठीक है। So examples of time series data include stock prices. Examples of time series data include stock prices, money supply, consumer price index, national income, sales of automobiles in a country, etcetera. ठीक है, राइट। अब देखिए, ये जो टाइम सीरीज डेटा होता है इसमें एक डिफिकल्टी ये होती है कि over the period of time ये हम जैसे हमको चाहिए हो डेटा इंडिपेंडेंट होना चाहिए, इंडिपेंडेंट हो जरूरी नहीं है। जैसे आप देखिए कि अब मैंने आपको एग्जांपल दिया स्टॉक प्राइसेस का, तो एक कंपनी है उसका स्टॉक प्राइस का डेटा आप स्टडी कर रहे हैं, मान लीजिए दो साल का डेटा स्टडी कर रहे हैं। लास्ट ईयर क्या हुआ था, कोविड आ गया था, कोविड तो खैर ट्वेंटी ट्वेंटी में आया था, just for example last year Covid आ गया था। तो उस एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सिचुएशन में उस कंपनी ने कुछ गलत नहीं किया था, उस कंपनी की कोई गलती नहीं थी, लेकिन उस कोविड के आने की वजह से उस कंपनी का स्टॉक प्राइस लगभग 40-50% चला गया नीचे।
तो यहां पर अब इस फॉल ने पूरे उस कंपनी के डेटा की परफॉर्मेंस को डिस्टर्ब कर दिया, डिस्ट्रप्शन आ गई यहां पे। तो यहां पे कुछ एक्सटर्नल फैक्टर्स हैं जो डेटा पे असर डाल सकते हैं, ठीक है। देखिए, a key feature of time series data that makes them more difficult to analyze, that makes them more difficult to analyze than cross-sectional data, than cross-sectional data is that economic observations, economic observations can rarely be assumed to be, rarely be assumed to be independent over time. Economic observations time period के साथ साथ इंडिपेंडेंट रहेंगे, इसका चांस आप इसको आप गारंटी नहीं कह सकते कि जरूरी नहीं ऐसा। जैसे एग्जांपल दिया कोविड का आपको, कोविड के टाइम पे तो हर कंपनी का, कोई कितनी अच्छी कंपनी क्यों उसका प्राइस गिर गया था, स्टॉक प्राइस, या और भी सेल्स गिर गई थी, शटडाउन लॉकडाउन हो गया था, सेल्स बंद हो गई थी कंपनीज की, इनकम लोगों की कम हो गई थी, और बहुत सारे चेंजेस हुए थे। ऐसे हर साल कुछ ना कुछ होता रहता है, उससे हर साल की एक अलग कहानी है, एक अलग स्टोरी है। अभी इलेक्शन ईयर आ गया 2024, तो इलेक्शन ईयर में जो है चीजें अलग तरह से बिहेव करेंगी नॉन इलेक्शन ईयर के मुकाबले। अभी लोकसभा के इलेक्शन होने वाले हैं, तो इस साल जो चीजें हैं वो अलग तरह से बिहेव करेंगी। अगले साल मान लीजिए कोई इंडिया में कोई ऐसी स्कीम लॉन्च हो जाए, जो नई गवर्नमेंट आए कोई ऐसी स्कीम लॉन्च कर दे जिससे इकोनॉमी को बहुत बूस्ट मिले, तो उसका बिहेवियर अलग हो जाएगा। तो टाइम इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंस हम मान, जो हम मानते हैं वो हो, इसकी एश्योरेंस नहीं दी जा सकती। और फिर हम डेटा कलेक्ट कैसे करते हैं? हम जनरली कलेक्ट करते हैं डेली बेसिस पे, मंथली बेसिस पे, क्वार्टरली बेसिस पे या एनुअल बेसिस पे। इस बात को लिख लीजिए। Generally time series data is collected either on daily basis और वीकली बेसिस और मंथली बेसिस, क्वार्टरली बेसिस और एनुअल बेसिस, जो डिपेंड करता है किस तरह की स्टडी आप करना चाहते हैं, राइट। इसके बाद एक तीसरी टाइप हमारे पास है और उसको बोलते हैं हम लोग क्या, उसको बोलते हैं हम लोग पैनल डेटा। अब ये पैनल डेटा क्या है? पैनल डेटा देखिए, जैसे हमने एसआरसीसी के बच्चों के ट्वेल्थ के मार्क्स कलेक्ट करे 1990 में, नाइनटीन नाइंटी बहुत पीछे हो जाएगा, 2010 से करते हैं, 2010, 11, 12, 13, ऐसे 2023 तक हमने कलेक्ट करा मार्क्स। तो ये क्या है? ये टाइम सीरीज डेटा है। हिंदू कॉलेज के मार्क्स कलेक्ट करे हमने स्टूडेंट्स के, स्टीफेंस के कलेक्ट करे, और हमने फॉर एग्जांपल हंसराज के कलेक्ट करे, ठीक है, वेंकी वेंकी के कलेक्ट करे, तो ये एसआरसीसी का टाइम सीरीज डेटा है, ये हिंदू का टाइम सीरीज डेटा है, ये स्टीफेंस का है, ये एचआरसी का है, ये वेंकी का है। लेकिन अगर मैं इसको हॉरिजॉन्टली देखूं तो 2010 में ये क्या था, क्रॉस सेक्शनल डेटा था, 11 का ये क्रॉस सेक्शनल डेटा था, 12 का ये क्रॉस सेक्शनल डेटा था। अब इसका जो कॉम्बिनेशन है पूरा, this entire combination something which is called panel data. हर एक क्रॉस सेक्शन को हम over the period of time measure करते हैं, इसको बोलते हैं क्या हम, पैनल डेटा। इसको लॉन्गिट्यूडिनल डेटा भी कहते हैं। तो लिखिए panel data also known as longitudinal data is a type of data set, is a type of data set that combines that combines both cross sectional both cross sectional and time series data. It involves observations, it involves observations on multiple subjects, जैसे SRCC एक सब्जेक्ट है, हिंदू एक सब्जेक्ट है, on multiple subjects over multiple time periods, over multiple time period, जो हमने टाइम पीरियड लिए 2010, 2011, 2012, तो मल्टीपल सब्जेक्ट्स को हम मेजर कर रहे हैं, मल्टीपल टाइम पीरियड्स मेजर कर रहे हैं, तो एक क्रॉस सेक्शनल डेटा हो गया। तो each cross sectional unit is observed, each cross sectional unit is observed at different points in time, formatting a structured data set, या forming, sorry, formatting, forming a structured data set that enables that enables the analysis of both individual and temporal variations. देखिए ये जो लास्ट लाइन बोली क्या है, इंडिविजुअल मतलब आप 2010 में मेजर कर सकते हैं SRCC, Hansraj, Stephens, SRCC, Hindu, Stephens, Hansraj, Venky, इनमें क्या क्या वेरिएशंस है। टेम्पोरल मतलब over the period of time, आप टाइम के साथ मेजर कर सकते हैं, एसआरसीसी में क्या हुआ, हिंदू में क्या हुआ, स्टीफेंस में क्या हुआ, एचआरसी में क्या हुआ, वेंकी में क्या हुआ, ओवरऑल क्या हुआ, यानी कि एवरेज का क्या हुआ। तो आप एक पॉइंट इन टाइम पे डिफरेंसेस को मेजर कर सकते हैं, आप over the period of time जिसको टेम्पोरल वेरिएशन कहते हैं वो मेजर कर सकते हैं। तो इसको बोलते हैं क्या हम लोग, इसको बोलते हैं पैनल डेटा। ठीक है, जैसे आप कोई भी एग्जांपल ले सकते हैं, आप जैसे एफएमसीजी ब्रांड्स होते हैं, डाबर है, हिंदुस्तान यूनिलीवर है, पतंजलि है और झंडू है, उनके भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं। तो आप इनकी सेल्स फिगर्स को over the period of time study कर रहे हैं। आप एयरलाइंस है, एयर इंडिया है, स्पाइस जेट है, या और भी बहुत सारी इंडिया में, तो गो गो इंडिगो ऐसे कुछ है, तो उनके आप जितने फ्लाइट्स वो कैरी करते हैं एक साल में या एक महीने में, डिफरेंट पीरियड्स में स्टडी करते हैं, तो वो सब, ये सब क्या है, पैनल डेटा बन जाएगा आपका।
राइट। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, कोई भी एग्जाम्पल आप वहां पर सामने कोट कर सकते हैं, राइट, ठीक है, क्लियर होगी बात आपको। या फिर आप नेशनल इनकम ले सकते हैं, इंडिया की नेशनल इनकम ले लीजिए दस साल की, आप जैसे साउथ साउथ एशियन लेना चाहते हैं इंडिया की ले लीजिए, पाकिस्तान ले लीजिए, श्रीलंका ले लीजिए, बांग्लादेश ले लीजिए, नेपाल ले लीजिए, भूटान ले लीजिए, अफगानिस्तान ले लीजिए, इन सब की जो नेशनल इनकम है दस साल की वो कलेक्ट कर लीजिए, तो ये भी क्रॉस सेक्शन डेटा हो गया, अंडरस्टैंड, और सॉरी पैनल डेटा हो गया, राइट। तो अभी हमने समझा Econometrics क्या है, डेटा कितनी तरह का होता है। फिर इसके बाद आगे की क्लास में हम कोर वर्क पे आ जाएंगे, और कोर वर्क क्या है, मॉडल फिट करना पहला काम जो बताया आपको। उसके बाद फिट करने के बाद क्या करना भाई, उसके बाद हाइपोथेसिस टेस्टिंग करना कि क्या ये मॉडल सही रिजल्ट देता है कि नहीं, उसके बाद फोरकास्टिंग करना, और उसके बाद कुछ अजम्पशंस होती हैं। देखो कोई भी थ्योरी अजम्पशंस बेस्ड होती है, अजम्पशंस होती हैं, वो अजम्पशंस अगर होल्ड ना करती हों तो उसकी वायलेशन हो जाए तो क्या होगा। तो इसमें मैंने पहले कहा क्या कहा था, बहुत सारे इफ्स और बट्स आएंगे, वो आगे बढ़ेंगे। अभी के लिए इतना ही, राइट। तो इतनी बात होपफुली आप लोग समझ गए। कोई क्वेरी है आपको, अगर कोई बात समझ नहीं आई है तो अगर वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो नीचे मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। और जो एनरोल्ड स्टूडेंट्स हैं उनको तो डाउट सेशन मिलते हैं रेगुलरली, आप डाउट सेशन में आइए, अपनी क्वेरीज को डिस्कस कीजिए, ठीक है जी, ओके, थैंक यू।